आईए हम बात करते हैं बोलती बंद करा देने वाली बिहारी न्यूज एंकर अंजना ओमकश्यप के बाड़े में बड़ा से बड़ा रास्ति लख सूर्मा कितनी वीवाचाल हो तपाक हो अंजना ओमकश्यप के सामने टिकना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है आप अंजना के विचारों से सहमती ना रखते हो उनकी पत्रकाडिता में किसी दल विशेश का समर्थन दिखता हो पर उनकी छमता और योग्यता पर आप सवाल कभी भी नहीं उठा सकते हैं अंजना ओमकश्यप देश की उन लाखों लर्कियों के लिए आदर्श है जो अपना कडियर पत्रकाडिता में बनाना चाहती है 12 जून 1975 को जन्मी बिहारी मूल की अंजना के पिता डॉक्टर ओम प्रकास्तिवारी आडा के रहने वाले थें और उनकी माता बिहार शरीफ की चूकि पिता जी डॉक्टर थें तो राची में पोस्टेड भी थें तो अंजना की प्रारग्मिक सिच्छा दिक्षा अभी वाजित बिहार के राची सहर में हुई उन्होंने राची के प्रतिस्ठित लॉरेटो कॉन्वेंट स्कूल से अपनी स्कूलिन पूरी की तो ग्राजुएशन उन्होंने डॉलत रांग कॉलेज से पूरी की उनका सब्जेक्ट जुलोजी था क्योंकि पिता की तरह उनका भी सपना एक डॉक्टर बनने का था पर अफसोस कि इस सपने को साकार करने में वो असफल रही सामाजिक बुडाईयों को देख उद्ध्वलित होने वाली अंजना का जुकाओ धीरे-धीरे पत्रकारिता की ओर होने लगा 2002 में अंजना ने जामिया से पत्रकारिता की पढ़ाई पूरी की और 2003 से उन्होंने पत्रकारिता प्रारंब कर दिया कॉलेज के दिनों में ही उनकी दोस्ती मंगेश से हुई वही मंगेश उनके जीवन साथी भी बने मंगेश सीनियर IPS अधिकारी हैं और दिल्ली पुलीस में पोस्टेड हैं वैसे आपने अंजना को कई बार दिल्ली पुलीस की क्लास लगाते हुए भी सुना होगा अंजना का सफर दुरदर्शम के कारेक्रम आखो देखी से शुरू हुआ उसके बाद वो G-news, News24 और Star News के साथ भी जुड़ी पर उनके लिए आज तक काफी लखी सावित लुआ आज तक ने अंजना को जर्नलिस्ट से स्टाज जर्नलिस्ट बनाया आज हर हिंदी भासी पडिवार में अंजना को लोग नाम से जानते हैं वैसे तो अंजना आज तक में senior editor और news anchor हैं पर लोग उनका डिबेट काफी चाव से सुनते हैं अंजना जब बड़ी पॉलिटिकल पार्टियों के प्रवक्ताओं की हवा निकालती हैं और अपने अंदाज में जार पिलाती हैं तो सिस्टम से त्रस्त आम भारतियों दर्शकों का दिल बाग बाग हो जाता है हला बोल राज तिलक बड़ी बहस दिल्ली के दिल में क्या है जैसे काड़ेक्रमों ने अंजना ओमकश्यप को भारतियों पत्रकाडिता की दुनिया में अलग इस्थान दिलाया है हला कि अंजना कई बार विवादों से भी घिड़ी जब उन्होंने आम आदमी पाटी के नेता और पुर्व पत्रकार आशिश खेतान की आउकात पर सवाल उठा दिया था उस वक्त अंजना की काफी खिचाई भी हुए थी एक बार अंजना ने अपना नाम अंजना ओम कश्यप की जगा अंजना ओम मोदी पर लिया था तब उस वक्त दिवा सोशल मीडिया पर काफी ट्रॉल की गय थी हालाग यह एक मामूली गलती थी पर कहते हैं न कि संसार का चड़ित्र आलोचक है बस तलाश मौके की ही रहती है एक सारवजिनिक कारेक्रम में जब अंजना से एक छोटी बच्ची ने सवाल पूच दिया कि मैम आप महिला है और वह भी बिहारी महिला क्या कभी आपको डर नहीं लगता तो अंजना ने दो टुक जवाब दिया कि जब आपके आसपास सब कुछ कमजोड हो तो आप सबसे सकति साली होते है मेड़ी पढ़ाई लिखाई चाहे कहीं भी हुई हो पर दिल के एक कोने से लगता है कि मैं बिहारी हूई और हमेशा बिहारी रहूंगी भी बताया आता है कि अंजना ओमकश्यप की आए एक करोड रुपे सालाना है बिहार को अपने इस अनमूर रतन पर नाज है अगर आप को ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर शेयर करें और हमारे यूटिव चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बिहार के निश्पक्ष एम ताज़ा खबरों के लिए हमारे वेब साइट बिहारी.news को विजिट करें शुक्रिया